तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बीम के स्पेसिफिकेशन के बारे में हर एक बार की इंपोर्टेंस के बारे में कि अगर वो बीम पे लगती है तो वहाँ पर उसके लगने का क्या इंपोर्टेंस है ये सारी चीज़े आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं तो बिल्कुल अंति तक बने रहीएगा हमारे साथ ताकि सारी स्पेसिफिकेशन के बारे में आपको बहुत अच्छा नौलेज हो सके सिविल के बाद गुरू जी के साथ ये डिटेल्स वहाँ पर आपको मिल सकती है तो आएए देरी ना करते हुए चालू करते है हमारे स्पेसिफिकेशन मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जैसे ये हमारे एक बीम का फ्रेम है हाला कि I know बहुत वक्त हो जो कि इस बीम के फ्रेम को बनाए हुए तो ये थोड़ा सा end band हो गया तो बिल्कुल don't mind it हम देखते हैं कि ये जो हमारे बीम का फ्रेम है यहाँ पर हमारे टॉप बार लगा है clear ये हमारा bottom बार है अब मैं इस टेबल को मेरा support मानता हूँ ये एक support है जो ये beam अपने column से लगा हुआ है similarly यहाँ पर भी एक support है जो ये column पर जाकर लगा हुआ है यहाँ पर इसको दो support मिल जाते है beam को और बीच में कुछ भी support नहीं रहता है इसके पास अब जब हम बात करते हैं इसके loading की तो load हमारा beam के उपर कुछ इस तरह से गिरता है clear है guys इस तरह से हमारा load आता है beam को ये क्या करता है नीचे push करने का कोशिश करता है clear जब ये beam नीचे push होती है तो क्या आता है ये जो supports में जो attach है beam अपने जो beam अपने supports में attach है उससे क्या करता है ये उपर उठने का कोशिश करता है clear तो यहां पर आप देखिया क्या हो रहा रहा है central पार्ट जो इस बीम का चयों से हो अब जब नीचे वाले portion से इसका failure हो गई इस तरव से बंड हो रहीद ओर तोई इसका tension zone पर आएगा यहाँ पर जो इसका central west है वहाँ पर tension zone कहा रहेगा नीचे इसके neutral axis जो इसका central है neutral axis उसके नीचे रहने वाला इसका tension zone clear लेकिन जैसे हम इसके supports में पहुचते हैं तो इसका deflection opposite हो जाता है यहाँ पर नीचे जा रही होती है लेकिन अपने support से क्या है यह ऊपर आ रही होती है इसी वादे से यहाँ पर जो moment generate होता है यह negative moment generate होता है इसका opposite moment generate होता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा beam का neutral axis है जो इसका central part है वहाँ पर यह positive moment generate करता है और जो इसके दोनो support part है वहाँ पर यह negative moment generate करता है यानि कि जो इसका deflection होगा इसके supports पर उसमें जो tension zone है वो opposite हो जाता है clear अब जैसे कि हम बात करते हैं कि जो हमारा concrete है वो weak होता है tension zone में तो हमें उसे tension में strong करने के लिए क्या करना होता है reinforcement लगाने होते हैं अब जब हम बात करते हैं कि कहां कहां पर reinforcement आनी चीए top extra bottom extra क्या importance है क्या खेल है उसके बारे मैं आपको बताता हूँ जैसे कि generally हम सभी ने देखा है कि जो हमारा support जो part है वहाँ पर top extra आते हैं हमारे supports को लेकर मैं आपको धोड़ा closely दिखाना चाहूँगा यहाँ पर जो हमारा support part है यहाँ पर देखी main bar तो जाई रहे हैं लेकिन यहाँ पर देखी कुछ एक particular distance तक top extra आके लगे हुए clear अब इन top extra का लगने का क्या मकसद है कि जैसी यह support के पास पहुसता है तो movement अपना direction change करता है negative movement बनता है इसका मतलब कि जो यहाँ पर इस L by 3 to L by 4 zone तक अपने support से L by 3 से लेकर L by 4 zone तक यह top extra आता है क्या रजिस्ट करने के लिए negative movement को रजिस्ट करने के लिए क्योंकि अब यह tension zone हो चुका है जैसे ही अपने support के पास पहुसता है तो इसका उपर वाला zone change हो जाता है अब नीचे compression zone और उपर tension zone रह जाता है इसी वज़े से tension में strong करने हमको हमारे frame को उस वज़े से यहाँ पर top extra का use किया जाता है similarly इस support पर भी उसी तरह का यहाँ पर हमने top extra के इस्तिमाल किया जाएगा क्योंकि यहाँ पर भी zone change होगा यहाँ पर भी negative movement आ रहा है उसको register करने के लिए properly पर लिए यहाँ पर भी top extra लगाया जाता है clear है गाई अब मैं आपको एक और बात बताता हूँ कि जो crank bar लगता है हमारे beam पे उसकी क्या importance और उसका क्या role and responsibility इसकी बारे में हम थोड़ा सा बात करते है कि गई देखिए support से क्या होता है top extra काम किया इसने crank bar नहीं आपर अब वो अपने direction change करके नीचे की ओर जाता है इस तरह से clear है अब क्या करता है जो beach में जो इसका central part है जो इसका central part है वहाँ पर अगर extra bar की जरुवत है तो वहाँ पर bottom extra bar लगती है इस movement को register करने के लिए main bar के अलावा अगर आपको और कोई बार लगानी है तो वहाँ पर आपकी लगेगी bottom extra bar central part में clear जो की मैंने आपको site में ले जाकर मेरे पुराने site वाले वीडियो में दिखाया था आप i button पे जाए और वहाँ से आप वो videos देखेंगे बीम के case में भी कि एक single continue bar की जो support से चालू हुआ top extra बना top extra से crank होके bottom extra को support किया bottom part को फिर यहाँ से crank होके इस वाले part के लिए top extra बनता था तो अब क्या होता है गाईजी जो crank वाला part होता है clear अब एक crank कहां से दिया जाता है बीम में जो crank दिया जाता है हमारे point of counter flexural यानि की यह जो आप point देख रहे हैं जहाँ पर यह movement change हो रहा है यह जो point है दोनों side पर यह जो point है जहाँ पर अपना direction change करता है movement वो कहलाता है हमारा point of counter flexural point of counter flexural जहाँ पर bending movement क्या होता है zero होता है तो यही point होता है जहाँ पर हमें क्या करना होता है direction को change करना होता है इसी point से बार अपना direction change करता है beam की case में भी यही है slack की case में भी यही होता है कि जहाँ पर point of counter flexural आता है वहीं से ही direction को change किया जाता है अब बात करतेगा इसकी beam के case में कौन-कौन से बार लगते हैं हमारे उस चीज के बारे में देख लेते हैं तो जो सबसे पहला बार लगता है हमारा वो लगता है top main bar कौन सा बार लगता है हमारा top main bar main bar क्या होता है जो एक support से लेकर अपने दूसरे support तक जाता है उसको हम कौन सा बार कहते है, main बार कहते है, clear है guys, इस main बार को, जो support to support जाता है, top direction से हमारा top main बार हो गया, similarly जो हमारा second बार होता है, bottom main बार, अब जो bottom पे जाता है, हमारा support तो support हो गया, हमारा bottom main बार, detail पे, next हम बात करते हैं, third, यह होती है हमारी top extra bar, जो बार हमरे supports पर लगती है, यहाँ पर negative moment को register करने के लिए, particular distance तक वो distance किता होता है, मैं फिर से बता रहा हूँ आपको, L by 3 से L by 4 तक support और यहाँ पर L क्या होता है, clear span of the beam, clear है इस clear span of the beam, इसका data आपको IS code मिल जाएगा, IS code 456-2000 और हमारे BBS के लिए बहुत सारे IS code यूज़ होते हैं, उसके बारे में भी बहुत सारे जानकारी आपको मिल जाएगी वहाँ पर, next, fourth जो हमारा bar यूज़ होता है, व यह bottom extra bar क्यों use होता है, यहाँ पर जो bottom पर अगर कोई extra support हमको provide करना है, वहाँ पर वो क्यों लगती है, क्योंकि अगर हमारा loading जादा है, हम depth increase नहीं कर पा रहे हैं और यहाँ पर reinforcement जादा चाहिए, central part पर tension zone में, क्योंकि उपर क्यों नहीं बार आती, क्योंकि उपर compression zone है और concrete bit strong होता है compression zone में, लेकिन इसका जो central में जो नीचे पाट है, वो tension zone है properly clear, उस tension zone पर होने के वज़े से क्या होता है, वहाँ पर extra loading के वज़े से हमको और बार लगाना पड़ता है, उसके लिए यहाँ पर bottom extra का use किया जाता है, इसी वज़े से हमारा bottom extra bar यहाँ पर लगता है, य किस तरह से drawing को read किया जाएगा मैं आपको next video में सिखाने वाला हूँ guys, जो आने वाला है Sunday को आप बिल्कुल ready रहिएगा कि उसमें drawing को किस तरह से read करते हैं, किस तरह से उसको पढ़ा जाता है, उसके बारे मैं मैं आपको detail पर बताने वाला हूँ, वो सारी चीज़ आप करते हैं, और बहुत सारी चीज़े detail पर जानते हैं, और सीखते हैं हमारे detail corporate training course में, आप www.civilguruji.com पर जाकर visit कर सकते हैं, और वहाँ पर इसी तरह की बहुत सारी नए नए चीज़े सीख सकते हैं, यहाँ पर eye button में मैं आपको एक और link जाए दे रहा हूँ, एक demo class का, पूरा तो दोस्तों, next Sunday को हम मिलते हैं, इसी जोश और जुरून के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जैन, जैबारग।